नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। सबसे पहले आप सब लोगों को दीपावली की बहुत शुभकामनाएं, बधाई और उम्मीद करता हूं आप सब लोग स्वस्थ होंगे, दीपावली अच्छे से मना रहे होंगे और आपका परिवार भी सकुशल होगा। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे जो आपका ugc net JRF hindi की परीक्षा 13 नवंबर 2020 को Morning shift में हुई थी उसको। इससे पहले हमने इवनिंग वाली जो शिफ्ट थी उसके बारे में प्रश्न डिस्कस कर लिए थे जो जो हमें याद थे, और अभी हम देखेंगे जो सुबह वाले सेशन में प्रश्न पूछे गए थे कि वो कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए थे और कितने प्रश्न जो है Hindi Sahitya Warta चैनल से आए हुए थे या कैसे कौन से इतने प्रश्न थे जो हमने पहले परीक्षा से पहले डिस्कस किया था अपने चैनल के जरिए। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। देखिए सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न पूछा गया था कि उच्चारण स्थान के आधार पर कि किन ध्वनियों का उच्चारण जो है वो तालव्य है या तालु से बोली जाती हैं। तो देखिए ये वाला प्रश्न हमने अपने साहित्य वार्ता चैनल में बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस किया था, आप चाहें तो देख सकते हैं हमारी जो प्लेलिस्ट बनी हुई है व्याकरण के नाम से, वहाँ पर हमने स्वरों और व्यंजनों के जो उच्चारण स्थान हैं वो अच्छे से डिस्कस किए हुए हैं। तो देखिए इसकी जो ट्रिक थी ईचू यशा नाम तालु, चू का मतलब है चवर्ग, चवर्ग के अंतर्गत जितने भी वर्ण आते हैं वो सब के सब किसके अंतर्गत आते हैं, वो आते थे आपके तालव्य ध्वनियों के अंतर्गत। उसके बाद देखिए त्रिशंकु नाटक, तो ये त्रिशंकु शीर्षक के नाम से अलग अलग विधाएं हैं और वो भी हमने अच्छे तरीके से डिस्कस की हुई हैं। जो हमारी प्रश्नोत्तरी वाली सीरीज़ है या फिर जहां पर हमने अज्ञेय के नाटकों के बारे में या अज्ञेय की रचनाओं के बारे में पढ़ा था, वहां पर हमने इसको विस्तार से पढ़ा है कि त्रिशंकु के नाम से किन किन रचनाकारों ने रचनाएं रची हैं और उनकी विधाएं क्या क्या हैं। तो अगर नाटक की बात करें तो ये था बृजमोहन शाह का। उसके बाद देखिए जो तीसरा एक और प्रश्न पूछा गया था कि तमस के जो पात्र हैं, तो तमस ये हमारा जो उपन्यास सीरीज जो हम जब हम कर रहे थे वहाँ पर हमने अच्छे तरीके से तमस के बारे में उसकी कथावस्तु, उसके पात्र और उसके जो प्रमुख और चीज़ें हैं उनके बारे में हमने डिस्कस किया हुआ था। तो लीजा और रिचर्ड के बारे में भी हमने वहाँ पर देखिए अच्छे से अच्छे से डिस्कस किया था। तो Hindi Sahitya Warta चैनल से जो जो प्रश्न पूछे गए थे दोस्तों वो मैं आपके बीच में रख रहा हूँ कि हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी थी परीक्षा से पहले और उम्मीद करते हैं कि आगे आने वाले सेशन में भी हम इस तरीके की कुछ एक वीडियोज़ और आपके लिए बनाते रहेंगे जो बेहद उपयोगी होंगी। तो देखिए फिर उसके बाद प्रश्न पूछा गया था कि विभाजन पर आधारित उपन्यास, तो इस पर जो आधारित उपन्यास देखिए ये इससे पहले हमने तमस पढ़ा तो तमस ही था और दूसरा आपका झूठा सच, तो ये दोनों उपन्यास हमने अच्छे तरीके से डिस्कस किए हुए थे। फिर भामह, दंडी, कुंतक एटसेट्रा इन सब का क्या पूछा गया था, क्रम वाइज इनको पूछा गया था कि इनको हमने क्रमानुसार रखना था। तो देखिए सिंपल सा था ये प्रश्न भी कि इससे इसमें हमने सबसे पहले किसको रखना था, भामह को रखना था। और ये वाली भी हमने वीडियो दोस्तों लगभग अपने 3 या 4 दिन पहले ही डाली थी इसके ऊपर कि हमने जो क्विक रिविजन वाली डाली थी और हमारी जो साहित्य शास्त्र वाली इकाई है वहाँ पर हमने एक ही लेक्चर अभी तक हालांकि अपलोड किया है और वहाँ से ही ये प्रश्न पूछा गया था कि सबसे पहले आपका देखिए भरत मुनि आता है नाट्यशास्त्र जिनकी रचना थी, उसके बाद एकदम से भामह छठी शताब्दी में आते थे और विकल्प में भामह ही एक मात्र था जो सबसे पहले था, तो वही वाला विकल्प क्या है सही था। ठीक है। फिर मन्नू भंडारी के उपन्यास पूछे थे। देखिए मन्नू भंडारी जब हम आपका बंटी पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने मन्नू भंडारी के उपन्यासों के बारे में विस्तृत तरीके से बात की थी, तो इन सब चीज़ों के बारे में हमने डिस्कस किया हुआ था। तो मन्नू भंडारी का जो उपन्यास हैं। देखिए ये है आपका जो आपका बंटी लगा हुआ है, दूसरा आपका महाभोज, तो ये दो ही पूछे थे कि दो हैं या कितने हैं, ठीक है। गोरी सोवे सेज पर, तो अमीर खुसरो पर भी हमने एक पूरा विस्तृत लेक्चर तैयार किया हुआ है कि अमीर खुसरो के जीवन वृत्त के बारे में, कि खुसरो के बारे में शुक्ल जी क्या कहते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हुई थी। गोरी सोवे सेज पर जो पंक्तियां हैं ये कही थी उन्होंने निजाम निजामुद्दीन औलिया की मृत्यु पर कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रेन भई चहूँ देश। तो ये वाली पंक्ति भी हमने डिस्कस की हुई थी। उसके बाद देखिए ये जो अगली पंक्ति है जो नागर बाहिर डोंबी तोहरी कुड़िया छाई, तो इस वाली पंक्ति को भी हमने अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। तो जो अपना अपभ्रंश काव्य है वहाँ पर हमने इसको अच्छे से विस्तार से देखा था कि किसने कही है, ये कणप्पा जी ने कही थी। तो कणप्पा के ऊपर जो भी आपके जितने भी ये सिद्ध हैं इन सब के ऊपर हमने क्या है अच्छे से लेक्चर तैयार किया हुआ है, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ था कि ये किन की पंक्तियाँ हैं। उसके बाद देखिए अंधायुग नाटकों के अंकों का जो क्रम पूछा गया था, तो देखिए अंधायुग नाटकों के जो क्रम थे इनको हमने कहाँ पर किया था, जो हमारी प्रश्नोत्तरी की सीरीज चली थी जहाँ पर हमने प्रीवियस ईयर के पेपर को पढ़ा था। तो अंधायुग में हमने अच्छे तरीके से वहाँ पर भी इनको डिस्कस कर लिया था कि सबसे पहले कौन आना था, इसमें कौरव नगरी आना था, उसके बाद पशु का उदय, फिर अश्वत्थामा का अर्धसत्य, गांधारी का शाप, तो ये इसके क्रम थे, ठीक है। फिर द्विवेदी युगीन विशेषताएं, ये वाला प्रश्न भी रिपीटेड था। इसमें जो चीज़ें थी देखिए इतिवृत्तात्मकता, देश प्रेम की भावना, मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसी ऐसी थी जैसे आदर्शवाद हो गया, छंद विविधता वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, द्विवेदी युगीन विशेषताएं हैं। और ये भी हमने प्रीवियस ईयर के पेपर में जो पूछा गया था वहाँ पर जो हमारी प्रश्न सीरीज़ थी उसमें डिस्कस इसको किया हुआ है। तो फोर्ट विलियम कॉलेज से संपूर्ण जो प्रश्न है वो मालूम नहीं है कि किस तरीके से पूछा गया था। फोर्ट विलियम कॉलेज को भी हमने थोड़ा थोड़ा डिस्कस किया हुआ है। फिर आता है नाथों की संख्या, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के आधार पर पूछी थी, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इनको माना है देखिए नौ, ठीक है। फिर आता है काल विभाजन से संबंधित जो प्रश्न पूछा गया था कि वह किसने कहाँ से लिया था, तो वो ग्रियर्सन ने लिया था, ठीक है। ग्रियर्सन उसका सही आंसर होना चाहिए था कि काल विभाजन के आधार पर इस तरीके से एक प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। तद्भव शब्द नहीं है, तो देखिए जो तद्भव शब्द नहीं था वो था आपका वायु, वायु क्या था, तत्सम शब्द है। फिर मानस का हंस के पात्र जो हैं वो पूछे गए थे कि मानस का हंस अमृतलाल नागर, तो ये देखिए ये आपका जो जो शाम वाली शिफ्ट थी उसमें भी अमृतलाल नागर के उपन्यासों को पूछा गया था क्रम के अनुसार, लेकिन यहाँ पर मानस का हंस जो था वो इनके पात्रों के बारे में पूछा गया था। तो इसमें जो प्रमुख पात्र थे देखिए वो तुलसीदास, मैना, कहारिन, श्यामो, श्यामों की बुआ, संत संत बेनी माधव राम, द्विवेदी इत्यादि, मतलब ये इसके जो हैं प्रमुख पात्र थे। फिर पात्रों से ही रिलेटेड जो दूसरा प्रश्न था देखिए ये था आषाढ़ का एक दिन। तो आषाढ़ का एक दिन में देखिए कौन से थे, जैसे आपका दंतुल, मातुल, मलिका, अंबिका, है ना, ये फिर आपका कालिदास रंगीनी, तो इस तरीके के जो पात्र हैं ये किसके हैं, ये आपके आषाढ़ का एक दिन के हैं, है ना। तो पात्रों से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न पूछे गए थे। उसके बाद आता है आपका देखिए शरद चंद्र वाला जो प्रश्न, ये बहुत सिंपल प्रश्न था, आवारा मसीहा, है ना, हमेशा इसी को पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है, है ना। तो ये शरद चंद्र जी के जीवन पर आधारित है, जीवनी है उनकी ये। फिर प्रायश्चित जो कहानी है मुंशी प्रेमचंद या किसकी है ये, इस पर देखिए क्या है कि इसके भी पात्र पूछे गए थे, ये किसकी है, तो इसमें मदारीलाल और सुबोध, ठीक है। तारीख शब्द है देखिए ये किस भाषा का है, तो जो तारीख है देखिए ये है आपका अरबी का। तो ये वाला प्रश्न आपको जो गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक है देखिए उसमें मिल जाएगा कि वहाँ पर इसमें इसका उत्तर दिया है कि ये तारीख जो शब्द है वो अरबी का है। फिर पाश्चात्य विद्वानों का क्रम पूछा गया था सबसे पहले देखिए उसमें आपके जो कॉलरिज थे या शायद उसके बाद रोलां बर्थ को पूछा था, सस्यूर को पूछा था, इलियट को पूछा था। तो वहाँ पर सबसे पहले कॉलरिज का समय सत्रह सौ बहत्तर, ठीक है। उसके बाद आपका जो इलियट थे अठारह सौ अट्ठासी, फिर दो सस्यूर या रोलां बर्थ, तो वो सस्यूर को बीच में डाल सकते थे हम कि सबसे पहले आपका आ जाना था जो आपका कॉलरिज था, उसके बाद सस्यूर, फिर आना था आपका इलियट, फिर आखिर में रोलां बर्थ, या इस तरीके से, या फिर आप या कुछ और थे, या आप मुझे बता दें कमेंट सेक्शन में जाकर कि कौन से पाश्चात्य विद्वान पूछे गए थे। फिर आता है कहानियों को क्रम से पूछा गया था कि आपने कहानियों को क्रमानुसार रखना है। तो इसमें था देखिए एक टोकरी भर मिट्टी और आपका प्लेग की चुड़ैल था, फिर ग्यारह वर्ष का समय और फिर दुलाई वाली। तो ये कुछ एक कहानियाँ थी, इनको आपने इस तरीके से ही क्रम वाइज रखना था। अस्थिरता शब्द को लेकर आलोचना किसने लिखी थी, तो देखिए ये लिखी थी आपके जो बाल मुकुंद गुप्त जी हैं उन्होंने, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होना था ये वाला। सतपुड़ा के जंगल देखिए भवानी प्रसाद मिश्र की जो महत्वपूर्ण ये कविता है, इसमें पूछा गया है कि, कि सतपुड़ा के जंगल की जो गौड़ जाति थी वो किसे पालती थी, तो इसका जो सही उत्तर था देखिए वो तीतर और मुर्गे। फिर है देखिए कृष्ण पर आधारित जो रचनाएं भ्रमर गीत और उद्धव शतक, बहुत साधारण सा प्रश्न ये भी था। मिलान के लिए पूछा गया था, देखिए जो हमारी पत्रिकाएं हैं या पत्र पत्रिकाएं, ये दूसरे पेपर में भी इसी तरीके से पूछा गया था। तो ऑल ओवर अगर देखा जाए तो पूरा का पूरा प्रश्न जो है वो एक दूसरे से मैचिंग है। इसी तरीके के प्रश्न जो है पेपर जो शाम वाला पेपर हुआ था उसमें भी इस तरीके के ही प्रश्न पूछे गए थे। तो ब्राह्मण पत्रिका देखिए वो प्रताप नारायण मिश्र जी की है, अगर आपने ये मिलान कर ली थी तो बाकी आपका सही उत्तर होना था। ईरान पर आधारित रचना थी देखिए ये था सात समंदर पार, ठीक है। फिर उसके बाद एक अन्य जो प्रश्न पूछा था देखिए अल्मा कबूतरी जो उपन्यास है ये किसका है, तो यह है मैत्रेयी पुष्पा जी का, ठीक है। तो ये भी साधारण सा प्रश्न है। ललित निबंधकार नहीं है तो ये थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। नेक्स्ट है देखिए कि शौरसैनी, प्राकृत, पूर्वी हिंदी और आधुनिक हिंदी, इनको आपने क्रमानुसार रखना था। तो सबसे पहले प्राकृत शौरसैनी, फिर आपका पूर्वी हिंदी, फिर आधुनिक हिंदी, इस तरीके से इसका सही क्रम होना था।
नेक्स्ट है देखिए, कान नाक पर जलाधि, इनमें से भिन्न कौन सा है? तो देखिए कान नाक और पर तो एक तरीके से शरीर के अंग है, लेकिन जलधि जो आपका है वो क्या है, वो समुद्र टाइप है, है ना। तो ये इनसे क्या हो गया, भिन्न हो गया। तो ये थे कुछ एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो दोस्तों जो मुझे अपने याद थे या दोस्तों के ज़रिए मालूम हुए कि इस तरीके के जो परीक्षा में प्रश्न पूछे गए थे। और इसके अलावा भी बहुत सारे प्रश्न हो सकते हैं, अगर आपको याद हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, उसका उत्तर बता सकते हैं, ताकि और जो लोग हैं जिन लोगों तक अभी पता नहीं चल रहा है कि किस तरीके के प्रश्न पूछे थे उनको भी ये जानकारी हो सके। तो वीडियो कैसा लगा तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं। एक बार फिर से आपको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Hindi Sahitya Warta चैनल के साथ अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।